ओ साहिब जग में महान है मेरा साहिब जग में महान है तेरे चरणों में मेरी जान है मेरा साहिब सत्य समान है मैं बंदगी साहिब की करूँ मेरा साहिब ही भगवान है साहिब जग में महान है साहिब बंदगी साहिब बंदगी इससे पहले कालंतर में, जितने भी विचारक हुए, सिद्ध हुए, मन की दशा से निकल नहीं पाए। मन की दशा को क्रास नहीं कर पाए। साहिब के शब्दों में साहिब की आइडिलोजी में एक ही चीज़ें तेरा बहरी कोई नहीं तेरा बहरी मन तीन लोग में मनह विराजी आप शब्दों की तरफ थोड़ा चिंतन करें साहिब करें तीन लोग में मनह विराजी ताहन चीने पंडित का जी इस तोड़ा चिंतन करने पर भी आपको ये सपष्ट लगेगा कि मन से बड़ा हमारा कोई भी बहरी नहीं है भार भार जो जन्वमन के करम में हम आज गुम रहे हैं इसका कारण ही मन है, मन ही के कारण से मनश्य इस संसार सागर में भरिमित है हर एक मनश्य जो भी कर्म कर रहा है कर्म की कैसी बिरती है जो भी कर्म किया जा रहा है इसकी सिक्वेंस क्या है इसकी विदी क्या है पहले संकल्ब उठता है ये संकल्ब का जनक कोन है मन, परतम संकल्प उठता है, उधारन के लिए संकल्प उठा, दो कमरे और बनाएं, कोई भी संकल्प हो सकता है, बेटे को डाप्सर बनाएं या संकल्प हो सकता है, ब्याह करें, कुछ भी संकल्प हो सकता है, ये संकल्प का उत्मन करने वाला कोन है? मन, इसलिए साहप ने वा शिंता मिटी मन्वा बेपरवा वो ही शाहनशा है जिसको ना ही चाह भाभै, जिसकी चाह खत्म हो गई शाहनशा हो गया जिसकी चाह समापत हो गई, वो सादा अनट व्यक्ति नहीं रहता है ये तो चाह है ना आपकी क्या भी जाकत के मैं घर पहुशूँँगा ये चाहती और फलाने इस्तान पर अच्छा है ये आपकी चाहती अगर कोई भी आदमी ये मान रहा है कि इस जगह पर अच्छा है उस जगह पर अच्छा है तो ये भी एक ब्रहम है अगर सबसे उत्तमिस्तान कोई है सबसे मजबूत कोई किल्ला है तो गुरू का अस्तत्य वो क्यों है ऐसा गुरू की सुर्ती क्यों है ऐसी क्योंकि वो संकल्प विकल्प से रहते है और दुक हमें संकल्प और विकल्प के कारण से हो रहे है कोई भी आदमी जो कारी करता है इसकी उसका करम ऐसा है इसकी सिक्विन्स ऐसी है संकल्ब उठा कि दो कमरे बनाएं इस संकल्ब आर्टोमेटिक उठकर के निश्चे के पास पहुचता है हर संकल्ब पर निश्चे होगा निश्चे कुन करता है बुद्धी निश्चे है फैंसला जज्ज्मेंट देना बुद्धी फौरण निश्चे करती है दो कमरे बनाने के लिए पैसे हैं या नहीं दो कमरे बनाने में कितना रुपया लगेगा कितना सीमेंट लगेगा कितना लेवर लगेगी कितना एटें लगेगी कितना लोहा लगेगा कितना टाइम लगेगा कितनी विवस्ता करनी होगी बुद्धी निश्य करती है बुद्धी आपको फॉरण बताती है अभी आपके पास पैसा कितना है अगर लाक रप्या लगना है बुद्धी आपको बताती है इसमें एक लाखर प्रप्र लगीगा पर ये सब चीजें हो रही है आदमी इसको जान नहीं पा रहा है ये सब सुपर कम्पूटराइस खेल इस शरीर के अंदर हो रहा है फिर बुद्धी कहती हैं पचास हजार हमारे पास हैं पचास हजार पे मामा जी से बीस हजार ले लेंगे और दस बीस हजार फूपा जी से ले लेंगे दस पांच हजार महाजन से उधार कर लेंगे घर बना हो गई बुद्धी ने निश्चे कर लिया देखा ये निश्चे होगा आर्टोमेटिक होगा तब चित आता है ये फाइल चित के पास पहुँच जाती है चित क्या करता है चित याद दिलाता है अब लोहा कहां से मिलेगा सीमेंट कहां से मिलेगी लेवर के स्टोराय पर कठी होती है और पूरा माटरियल कहां से मिलेगा ये चित बताता है क्योंकि आपने घुमते फुरते कहीं देखा A.C.C. Cement Store आपने चलते फुरते देखा लक्ष के फलाना आयरन और इस तरह से आपको ये चितने याद दिलाता है अब फैल चितने के पास पहुची चितने पूरा पूरा बता दिया ये सामान यहां मिलेगा जीवन के सभी संकल्पों की पूर्ति इसी तरह से होती है। ये सभी इसी Kath से पूरे होते हैं। इसका मतलब है। हम जीवन में जो भी क्रियाइँ कर रहे हैं मन से एक इंच भी परे नहीं है कुछ। कि इस सब मन की प्रेड़ा है। जो कुछ भी हम जीवन में क्रियाई कर रहे हैं, यह सब मन की प्रेणा से हैं, देखिए मन नचा रहा है या नहीं नचा रहा है, हर काम सभी संकल्पों का प्रेणा मन है, मन है निरंजन सबे नचाए, हुआ भाव इस सब को नचाए जा रहा है, अब इसका प्रभाव इतना क्य हैं यह क्यों है ऐसे सभी काम करा रहा है कोई भी इंटेलिजेंट आद भी नहीं है गया कोई भी बुद्धिमान नहीं है क्या कोई भी यह चिंतन नहीं कर पा रहा हैं क्या यह सब तो दोगा हैं यह तो सब मन की क्रिया हैं कोई भी इस तह तक नहीं पहुश पा रहा हैं क्या क का धंदा कोई भी नहीं समझ पा रहा है सब को ये मन नचाए जा रहा है सब को मन प्रेणित किये जा रहा है कितना ताकत पर है और एक ही सिधानत में सब के अंदर बैठ करके सब से क्रियाई कराए जा रहा है मन तरंग में जगत भुलाना संपूर्ण संसार इसी सिक्यंस से काम कर रहा है काम काम सब को कहे काम नचीने कोई जेती मन की कलपना काम कहाविस होए यानि किसी भी आदमी को मन समझ में नहीं आ रहा है मन नजर में नहीं नहीं आ रहा है मन पढ़ने में नहीं आ रहा है यह बहुत बड़ी मुश्किल है और एक पल भी मन रुकता नहीं है एक पल भी मन नहीं रुकता है एक शण भी नहीं रुकता है अगर एक शण भी रुक जाएगा तो आपको आप में ग्यान हो जाएगा इसलिए मन बड़ा मुस्तेद है तन थिर मन थिर वचन थिर सुरत निरत थिर होए कहे कभी ता पल्क को कल्प नपावे कोई पहली बात तो ये शरीर एक पल भी इस्तर नहीं है इसमें स्वासाइन चल रही है मन एक पल भी इस्तर नहीं है हमेशा संकल पर विकल्प कर रहा है सुर्थी एक पल भी इस्तर नहीं है हमेशा इनके विकल्पों का हल ढूंड़ती रहती है निरत भी एक पल इस्तर नहीं है साहिब कहरें तन भी इस्तर हो जाए मन भी इस्तर हो जाए सुरत भी इस्तर हो जाए निरत भी इस्तर हो जाए अगर ऐसा एक पल केवल आपके जीवन में आजाए आपने साक्षाद कार हो जाएगा एक पल यानि ये इतना मुस्तेद हैं इतना होशार है मन कि आपको एक पल भी इस्तर नहीं होने दे रहा है तन को एक पल भी इस्तर नहीं होने दे रहा है और बुद्धी को एक पल भी इस्तर नहीं होने दे रहा है चित को एक पल भी इस्तर नहीं होने दे रहा है सुर्ती को एक पल भी इस्तर नहीं होने दे रहा है नचाए जा रहा है मने निरंजन सबे नचाई नाम होए तो मात नवाई भाई हो यह सब को नचाए जा रहा है और नचाए जा रहा है पूरी ताकत से नचाए जा रहा है तीन लोग में मनहवरा जी ताहन चीनत पंडित का जी इसका वेग भी बहुत ताकत पर है इसके संकल्पों में शक्ती भी बहुत ताकत वर है इसके जो बागी इसकी बृतिया हैं बड़ी अट्रिक्टिड हैं बड़ी आकरशित करने वाली हैं काम ग्रोध लोव मौधी ये ऐसी क्रिया हैं जिन में आत्मा चाहे अंचाहे भी मन के इंफ्लेंस में मन के वश में मन के दाइरे में मन की क्रियाओं में आत्मा देव को चाहते अंचाहे भी शामिल होना पड़ लाए तो क्या कोई आद्मी किसी समाधी से किसी मुद्रा से खेचरी, भूचरी, चाचरी, उन्मुनी, अगोचरी, योग, आदी से क्या इस मन पर निग्रह कर सकता है बेवकूफी है बड़े बड़े लोग, इनी क्रियाओं के द्वारा बड़े बड़े रिशी मुनियों ने भी मन का निग्रह करना चाहा साहिब कर रहे हैं, कभी भी नहीं हो सकता है मन पर विजय, ये व्यक्ति इन माध्यमुदारा कभी भी नहीं कर सकता है क्योंकि जितनी भी एक्रियाओं हम करते होते हैं उस सवस्ता में इनका जनक और इनका करता मनी होता है इसलिए मन कैसे निग्रह होगा उस सवस्ता में मनी एक्टिव है हम मन को एकाग्र करना चाहते हैं मन को ये एक्टिव करके मन को एकाग्र करना चाह रहे हैं ने, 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 मन को एक्टिव करके मन को एकाग्री ही नहीं क्या जा सकता है मन को मार कर ही मन का निग्रह हो सकता है यह तो अपनी परच्षाई से लड़ाई लड़ने के तरह हो जाएगा तो फिर कैसे होगा साहब करें कितने तप्सी तपकर डारें काया डारी गारा बड़ी घोर-घोर तपसे हैं की पर मन पर कोई विज्वे नहीं कर पाए मन सब को नशा रहा है किस-किस को नहीं सा रहा है बड़ी-बड़ी गण गंदर्व वाँ भई गंदर्व गण वियाई पी लोग गंदर्व बड़ी-बड़े आर्टिस्ट कलाकर रिशी मुनी और देवा ये सब लगए है मन ही किशेवा सब मन के गुलाम है सब पर मन हावी है जो जो चाहता है मन वो करवा रहा है वो करवा रहा है और पेर पेगंबर कुतब अल्या यदि हम इन दिब्ब पुर्शों के जीवन की तरफ भी देखते हैं निस्पक्षोकर के चिंदन करते हैं तो सच में लगता है सब को नचाया इस मन ने बड़े-बड़े घोर तपस्या करने वाले तपस्यों को इसने नचा दिया बड़े-बड़े पीर पेगंबरों को नचाया कई-कई शादियां ब्याह कर दिया कई-कई वास्ना में आए कई-कई अनल गल्ड काम कर डाले कई कई बार हत्याइं कर डाली कई कई बार अंचित कर्म कर डाली और इन सबी चीजों को हमने लीला और माया में शमार कर दिया हमने इन सब कामों को लीला और माया में शमार कर दिया लेकिन साहिब ने इसे मन की शक्ति का यह मन है निरंजन माया ने सब को नशाया माया महा ठागन में जानी तिरुक नफास लिए कर डोले बोले मधरवानी कितने बड़े स्पेशलिश्ट थे साहब मन के जो दिशा साहब ने संसार को दी बड़ी जोड़दार थी इसका मतलब है हमारी आत्मा में अगर हमारे आत्मिग्यान में अगर सबसे बड़ा कोई बादक है तो वो है हमारा मन कहे निरंजन कौनी मानी मन को कोई देखने पाए वा नाना नाश नशाय बाजी गर का बांदरा ऐसा जीमन साथ ये नाना नाश नशाय के राखे अपने हाथ आखर पर हमारे आत्मिग्यान की तरफ कैसे चल सकते हैं कोई विधी हैं क्या नहीं इन पंच मुद्राओं दारा हम आत्मिग्यान को कभी भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सबी मुद्राए क्रिया से होती है और जहां क्रिया है वहां मन का समाविष्ण होगा जहां भी क्रिया है वहां मन का समाविष्ण होगा मन नितान्त वहां पर होगा ये सब चेश्टा हैं तो परच्छाई से युद्ध करने के काबिल है तो आखिर सूत्र क्या है वा नाम सूत रहें इस पर विजय प्राप्ट करने का नाम वावई नाम की महमा कही गई यतार्त में हल है नाम एक बड़े सठीक शब्द में साहफ पूरी बात ख़तम कर रहे है मने निरंजन सवे नचाए सब को नचा रहा है पर नाम हो तो मात नवाबे अब हमें देखना होगा क्या चीज़ नाम कहरें जब नाम होगा तब यह मन काबुआ जाएगा मेरे एक शब्द पर चारों तरफ बहुत बड़ा विवाद ख़ड़ा हो रहा है चारों तरफ बड़ी डिसकेशन्स चल रही है चारों तरफ मेरी अलोशना भी हो रही है वो शब्द हैं जब मैं यह कहता हूँ जो वस्त मेरे पास है वो ब्रमान में कहीं नहीं इस पर बहुत तकड़ा विवाद उटता है मैं यह कहना चाह रहा हूँ कि नाम नाम होए तो मात नवाबे इसका सरली कर्ण कर रहा हूँ जब भी किसी को नाम देता हूँ मैं तीन चीज़ करता हूँ नामदान वो है वो चीज़े नाम यह प्रक्लिया नाम है भोजन क्या है भाई उसमें खाद्य पदार्तों का समावेशन कई विविद अनाज, डाल, आटा, चावल, सबजिया यह सब मिलाकर भोजन होता है भींडी भोजन नहीं है या गेहू भोजन नहीं है या एक सबजी भोजन नहीं है या एक अरहर की डाल भोजन नहीं है वो तो अरहर की डालें केवल सबी जो हम भोजन के लिए पदार्त इस्तिमाल कर रहे हैं उनका समाविशन भोजन है तो नाम क्या है नाम कोई अलफाज नहीं है आओ मैं प्रूप कर रहा हूँ मैं ये कहता हूँ जो चीज हमारे पास है ब्रमान में कहीं नहीं ये मेरा अहिंकार नहीं है ये मेरी आस्ता और घ्रता से ये बात बोला क्योंकि जब हम नाम की मैं इसको सिद्ध भी करूँगा जो भी आदमी दिख्षा लेता है मेरे संपर्ट में आता है ये ललाचित करने के लिए नहीं बोला हूँ तीन काम करता हूँ पहला आत्मा और मन को अलग कर देता हूँ ये प्रक्रिया बड़ी कठिन है दूसरा हिर्दे को प्रकाशित कर देता हूँ कोई कनेक्शन फिट करके बलब डाल कर नहीं यहां वाइरिंग करके अंदर कोई बलब पहुचा दिया और बटल लगाया और दब गया नहीं तीसरा कम्प्रीट सिक्यूर्टी आपके साथ दिप शक्तिया हमेशना काम करेगी मैं जानता हूँ आपको मेरी इस बात का भरुसा नहीं होगा क्यों क्यों नहीं होगा आपकी गलती नहीं है आज बड़े जहांसे बड़े बड़े वाइदे बड़ी बाते करके काफी मतमतांतर के लोग सब को अपनी और आकरशित कर रहे हैं इसलिए आदमी सतर को गया है द पहली चीज़ मन और आत्मा अलग कैसे हुई ये कोटी जन्म का पंथदा गुरुपल में दिया लगा है जैसे हंसा की चोंच में एक सधान एक हंसे की चोंच में एक गुण है वो जल और दूद को अलग कर देता है एक तत्व हैं उसके चोंच में एक तत्व हैं ऐसा काम बाकी कोई भी जीव धरती का नहीं कर सकता एक हंसा कर सकता है इस तरह एक महाप्रश्की सुर्थी में ये गुण है जैसे मन्तानी दूद और मक्षन को दही च्छांच और मक्षन को अलग कर देती है इस तरह एक महाप्रश्की जिसकी परंच चेतन सुर्थी है आत्मार मन को अलग कर देगा इसी पर साहिब ने एक शब्द का कोटी जन्म का पंतता गुर्पल में दिया लखा है जो मन बड़ी चेश्टा से हमारे अलग नहीं हो सकता था ये पल भर में गुरू ने कर दिया इसी बात की पुछती वावाई बुले शाह अपनी वाणी में कह रहे है गजब की बात कह रहे है ना रब में तीर्था नड़िया ना रोजा नमाजे बुले शाहनो मुर्शिद मिलिया अंदरो रब लखाया मैं जानता हूँ बुले शाह बोले कि ना रब में तीर्था डिटिया ना रोजा नमाजे बुले शाह नो मुर्शिद मिलिया अंदरों रब लखाया इस तरह है मैं ये बात किया रहा हूँ ये काम गुरू पल्मे करता है अगर आप जितने भी कथाब आचक मतनतांतर के अगुआ है उनकी वाणियों को अगर पहले वाणियों को आप देखेंगे तो इसमें सबी कह रहे हैं भाई तू कुछ कर तू कुछ कर तू कुछ कर जहां वो कह रहे हैं तू कुछ कर तो कमाई कर वहां मुझे शंशे हा जाती है ये फार्मूले का ये ग्याता नहीं है ये इस फार्मूले का ग्यानी नहीं है इसको ये विधी नहीं आ रही है साहिब नाम है तारन हारा, इसमें जीवन का सुख सारा, तुझे मिल जाएगा किनारा, मेरा साहिब है सब का सहारा, है तीनों लोक में न्यारा, हम तेरे है तू है हमारा, साहिब नाम है तारन हारा, देरा साहिब है सब का सहारा,